हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं शॉर्ट ट्रिक derivative की। एक derivative चैप्टर के अंदर हम पढ़ते हैं, एक implicit function पढ़ते हैं। तो implicit function का derivative आप कैसे कर सकते हैं एक लाइन के अंदर बहुत ही शॉर्टकट तरीके से, तो वो चीज़ मैं आपको यहाँ आज की इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। सबसे पहला काम तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, बहुत सारे बच्चे हैं लाइक नहीं करते हैं यार। और ट्रिक अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ शेयर भी कर दीजिएगा। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। तो implicit function आपका मतलब फॉर एग्जांपल जैसे इस टाइप का फंक्शन आपको दिया हुआ हो तो एक लाइन के अंदर आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं, just in one line, one line के अंदर, ठीक है। आपको एक से दूसरी लाइन लिखने की भी जरूरत नहीं है। तो आप कैसे इसका derivative करेंगे, मैं यहाँ पे आपको एक दो एग्जाम्पल लेकर समझा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहला एग्जाम्पल, जैसे अगर आपने मैंने को मैंने आपको फंक्शन दे दिया एक्स क्यूब प्लस में वाई की क्यूब प्लस में टू एक्स वाई और प्लस में यहाँ पे दे दिया मैंने साइन वाई इज माइनस में लिख दिया हंड्रेड इज इक्वल टू में जीरो। अब क्या करना है, इसका derivative करना है, यहाँ निकालना है d y by d x निकालना है। जब आप कंसेप्ट से करते हैं तो बहुत ही टाइम लगता है इसके अंदर, derivative करो, v d y by d x common लो, ये चीज करो, वो चीज करो। अब मैं आपको एक लाइन में बताऊंगा। सबसे पहला काम यहाँ माइनस लगा दो, लगा दिया। अब इसका derivative करना है विद रिस्पेक्ट टू, पहले करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। जब एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, याद रखना वाई को कांस्टेंट मान के करना है, ठीक है। जब एक्स के रिस्पेक्ट में derivative करेंगे तो क्या करना है, वाई को कांस्टेंट मान के करना है। तो एक्स क्यूब का derivative हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, वाई तो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का derivative जीरो होता है, तो वाई क्यूब का derivative जीरो। यहाँ पे derivative करेंगे, देखिए टू वाई, जब कांस्टेंट मल्टीप्लाई में होता है एज इट इज रखते हैं तो two y as it is हो गया और एक्स का derivative वन हो गया। साइन वाई, ये वाई है, वाई तो कांस्टेंट है, ये ये भी जीरो, और हंड्रेड का derivative ये भी कांस्टेंट है, ये भी जीरो हो गया, डिवाइड बाय। अब derivative करो विद रिस्पेक्ट टू वाई, अब आपको एक्स को कांस्टेंट मान के चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स क्यूब का derivative जीरो, वाई क्यूब का derivative हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर, वाई का derivative वन हो जाएगा तो यहाँ बचेगा प्लस में टू एक्स, साइन वाई का derivative कोस वाई और माइनस में हंड्रेड का derivative जीरो। तो ये क्या आ गया आपका आंसर आ गया, फटक हो गया। देखो सिंपल है ना बिल्कुल, इससे इजी और क्या होगा मेरे भाई, ठीक है। एक एग्जाम्पल और हम कर लेते हैं। देखिए जैसे मैंने लिखा कोस एक्स इंटू वाई, ठीक है।
माइनस में एक्स वाई की क्यूब और प्लस में लिख दिया five y is equal to zero. Derivative निकालना है d y by d x, सबसे पहला काम यहाँ माइनस लगा दो। अब इसका with respect to x derivative करेंगे, y को कांस्टेंट लेके चलना है, तो कोस का derivative होता है माइनस का साइन, एंगल है एक्स वाई, मल्टीप्लाई में एंगल का भी derivative करते हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स का वन हो जाएगा, वाई बचेगा तो मल्टीप्लाई में वाई आ गया। फिर माइनस है, माइनस में यहाँ एक्स के रिस्पेक्ट में derivative कर रहे हैं, एक्स का derivative वन हो गया तो माइनस में वाई क्यूब आया, और प्लस में वाई क्यूब फाइव वाई है, ये एक्स का फंक्शन नहीं है तो इसका derivative जीरो हो गया क्योंकि वाई को कांस्टेंट लेके चल रहे हैं। डिवाइड बाय, अब हम एक्स को कांस्टेंट लेके चलेंगे तो ये एक्स और वाई दोनों का फंक्शन है, इसलिए इसका derivative कोस का derivative माइनस का साइन एक्स वाई हो गया। अब एंगल का करोगे विद रिस्पेक्ट टू वाई कर रहे हैं तो वाई का तो वन हो जाएगा तो यहाँ बचेगा एक्स। यहाँ पे वाई क्यूब का derivative एक्स तो कांस्टेंट है, माइनस का एक्स एज it is हो गया, वाई क्यूब का derivative हो गया three y square plus five y का derivative क्या हो गया, प्लस का फाइव हो गया। तो ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। अब इस माइनस के अंदर प्रोडक्ट भी आप कर सकते हैं, तो सिंपल है बिल्कुल, ठीक है। क्या करना होता है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, d y by d x is equal to होता है हमारे पास माइनस में क्या करना है, पहले with respect to x derivative करना है और वाई को कांस्टेंट लेके चलना है, ठीक है, divide by with respect to y derivative करना है और x को कांस्टेंट लेके चलना है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाता है, आंसर आ जाता है, ठीक है। I hope कि आपको ये ट्रिक बहुत ही पसंद आई होगी, ठीक है। इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी implicit function का derivative करने में। प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को ये ट्रिक कैसी लगी। और इसी टाइप की बेहतरीन ट्रिक अगर आपको चाहिए तो भी कमेंट कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि derivative चैप्टर से रिलेटेड हर टाइप की ट्रिक जो है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट टिप एंड ट्रिक के साथ, तब तक के लिए आप सब बच्चों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।